ajmer जिले में जिला प्रमुख व प्रधानों के चुनावों के लिए निर्वाचन प्रक्रिया दस दिसंबर को पूरी की जाएगी। उप जिला प्रमुख व उप प्रधान का निर्वाचन दस दिसंबर को होगा। इसके लिए सभी तैयारियां पूरी कर ली गई है। अतिरिक्त निर्वाचन अधिकारी कैलाश चंद्र शर्मा ने बताया कि दस दिसंबर को जिला प्रमुख व प्रधानों के चुनाव के लिए बैठक प्रातः दस बजे शुरू होगी। इसके बाद ग्यारह बजे तक उम्मीदवार अपने नाम निर्देशन पत्र प्रस्तुत कर सकेंगे। नाम निर्देशन पत्रों की समीक्षा साढ़े ग्यारह बजे से शुरू होगी तथा एक बजे तक नाम वापसी की जा सकेगी। इसके तुरंत बाद एक बजे से अभ्यर्थियों को चुनाव चिन्हों का आवंटन कर दिया जाएगा। दोपहर तीन से पांच बजे तक मतदान एवं इसके तुरंत बाद मतगणना कर परिणाम की घोषणा की जाएगी। कैलाश चंद्र शर्मा ने बताया कि ग्यारह दिसंबर को उप जिला प्रमुख व उप प्रधानों के चुनाव के लिए भी बैठक प्रातः दस बजे से शुरू होगी। इसके बाद ग्यारह बजे तक उम्मीदवार अपने नाम निर्देशन पत्र प्रस्तुत कर सकेंगे। नाम निर्देशन पत्रों की समीक्षा साढ़े ग्यारह बजे से शुरू होगी तथा एक बजे तक नाम वापसी की जा सकेगी। इसके तुरंत बाद एक बजे से अभ्यर्थियों को चुनाव चिन्हों का आवंटन कर दिया जाएगा। दोपहर तीन से पांच बजे तक मतदान एवं इसके तुरंत बाद मतगणना कर परिणाम की घोषणा की जाएगी।
कल जिला प्रमुख और पंचायत समितियों के प्रधान पद के लिए चुनाव होंगे। इसके लिए प्रोसेस दस बजे से प्रारंभ हो जाएगी और जिला पर जिला प्रमुख के लिए चुनाव जिला परिषद ajmer में होंगे और प्रधान पद के लिए जो संबंधित पंचायत समिति है उसमें चुनाव की प्रक्रिया होगी।
बैठो रामलाल जी, बैठो।
और जो नई पंचायत समितियां सावर और ajmer ग्रामीण बनी है उनके लिए शपथ के लिए स्थान निर्धारित किए गए हैं।
बधाई हो आपको।
सावर के लिए तहसील कार्यालय सावर में शपथ का जो प्रक्रिया है वो की जाएगी और ajmer के लिए कौन सा है वो
पंचायत प्रशिक्षण केंद्र।
पंचायत प्रशिक्षण केंद्र ajmer है, उसमें प्रधान के चुनाव की प्रक्रिया संपन्न की जाएगी।
क्या सदस्य भी फॉर्म जमा कराएं?
फॉर्म जमा कराने की प्रक्रिया कल प्रातः दस बजे से प्रारंभ होगी। उसी समय फॉर्म वगैरह जमा कराए जाएंगे। नॉमिनेशन जमा होने के बाद में उनकी स्क्रूटनी, सिंबल अलॉटमेंट और आवश्यक होने पर मतदान करवाया जाएगा। मतदान तीन बजे से प्रारंभ होगा।